आज आपको लेकर जा रही हूँ विजे विलास पैलस जो की मांडवी में है मांडवी कच डिस्ट्रिक्ट कुजरात में है और हमने इस पैलस को कई सारी बॉलेवुड मुवीज में भी देखा है चाहे वो हम दिल दे चुके सनम हो, लगान हो या कमांड हो और हम दिल दे चुके सनम की यादे ही मुझे इस पैलस तक खीच लाई है ताकि मैं भी कुछ फोटो आइडियाज, फोटो शूट कर लू यहाँ मैं आपको पूरा पैलस तो घुमाऊंगी ही, साथ ही साथ इसकी हिस्टरी भी बताऊंगी तो चलिए, चलते हैं विजर विलास पैलस आप जो यह लेफ्ट साइड वाली, बाउनरी वाल देख रहे हैं इसी के अंदर है यह पैलस और सामने जो थोड़ी भीड है, वहाँ टिकट काउंटर है राइट साइड में पारकिंग है, जो यहाँ गाड़ी से आते हैं, वो यहाँ पारकिंग कर सकते हैं सब कुछ पेट है, एंट्री के लिए भी आपको टिकट लेनी पड़ती है और सुबे नौस से लेकर के एक बजे तक यह खुला होता है और फिर कुछ देर के लिए बंद किया जाता है, और फिर शाम में तीन से छे आप अपडेटिट टाइमिंग जरूर देख ले जब यहाँ जाए तो अब भी जो भीड़ आप देख रहे हैं, वो इसी लिए है क्योंकि पैलस का गेट बंद है और यह तीन बजे खुलेगा 70 रुपीज पर हेट करके टिकट चार्ज है अगर आप स्पेशल फोटोग्रफी करना चाते हैं यूजिंग स्टिल कैमरा, वीडियो कैमरा या डिजिटल कैमरा तो आपको अलग-अलग रेट्स पे करने होते हैं इवन प्री वेडिंग शूट के लिए इस पैलस को बुख किया जाता है चलिए अब बढ़ते हैं इसकी हिस्ट्री की तरफ विजय विलास पैलस कच गुजरात भारत में मांडवी के समुद्र तट परिस्थित कच के जडेजा महराव का ग्रिश्म कालीन महल है कच के महराव महराव श्री खेंगर जी तृतिये के शासनकाल के दोरान अपने बेटे और राज के उत्तराधिकारी युवराज श्री विजय राज जी के उप्योग के लिए एक ग्रिश्म कालीन रिजोट के रूप में निर्मित इसका नाम उनके नाम पर विजय विलास पैलिस रखा गया था महल का निर्मान 1920 में शुरू हुआ और 1929 में पूरा हुआ महल लाल बलुआ पत्थर से बनाया गया था इसकी राजपूत वास्तुकला काफी हद तक और्चा और दतिया के महलों की योजना पर आधारित है इसे खंबो पर एक केंद्रिय उच गुमबद, किनारों पर बंगाल के गुमबद, रंगीन काचवाली खिड़किया, नकाशीदार पत्थर के साथ डिजाइन किया गया है जलिस कोनों पर गुमबददार गड़, एक विस्तारित बरामदा और अन्य पत्थर नकाशीदार तत्व महल बागीचों के बीच में पानी की नालियों और संगमर्मर के फवारों के साथ इस्थित है जलियों, जरोखो, छत्रियों, छजजों, भित्ती चित्रों और अन्य पत्थर की नकाशी के नकाशीदार पत्थर के काम खेडकियां और दर्वाजों के पैनल पर रंगीन काश का काम जैपुर, राजिस्थान, बंगाल और सौराष्ट्र के वास्तुकार और शिल्पकार और इस्थानिय कच्च कारिगर्द समुद्वायदारा किया गया है शीर्ष पर इस्थित बालकनी से आसपास के छेतर का द्रश्य दिखाई देता है खेडकियां खुले में होने का आभास देती हैं, जिससे होकर समुद्री हवाय गुजरती हैं परिसर में विजयराजी की एक छत्री भी है, जिनकी बृत्यों 1948 में हुई थी अगर वर्तमान स्थिती के बात करें, तो विजय विलास पैलिस का अपना निजी समुद्र तठ है यह रातो रात आवास प्रदान करता है 2001 के गुजराद भुकम के बाद कच्छ राज्यों का शाही परिवार अब महल में इस्थाई रूप से निवास करता है जिसमें भुच के एक अन्य महल रंजीत विलास का एक पंक भारी छती ग्रस्थ हो गया था पैलिस में एक संग्रहाले भी है मैं जब यहां आई तो मैंने सबसे पहले उपर जाना प्रफर किया मैं उपर छत वाले इलाके पर आ गई ताकि मैं फोटो शूट्स कर लूँ और जो आप ये अलग-अलग कोने अलग-अलग इलाके देख रहे हैं सब ही कोने अपने में ही महत्वि रखते हैं अपने में ही एक अलग खुपसूर्ती देते हैं जिसमें आप घंटों बिता सकते हैं और कितनी भी फोटों खीच लें वो कम ही लगेंगे उपर आने के लिए हमने जिस सीडी का इस्तिमाल किया था आपने देखा होगा वो कितनी पतली थी और उसी पतली सीडी से हम लोग उपर आए हैं और मेरे हिसाब से हाँ कितने भी वक्त मैं गुजार लूँ, अलग अलग लोकेशन्स और मुवीज में जो सीन्स आए हैं उस लोकेशन के, यही याद करते करते मेरा सारा वक्त बीटने वाला है. इस छट के उपर भी जो छट है, उस पर हमें सिर्फ लिमिटेड टाइम का एक्सेस दिया जाता है, जिस पर उपर जाने के लिए अलग से लोहे की सीडियां जो घूमती हुई हैं, उससे हम लोग उपर जाते हैं और उतरते भी हैं, और इन एन आउट का डिरिक्शन दिया उपर आफ सिर्फ आधा घंटा ही बिता सकते हैं, जो ग्राउंड फ्लोर है, वो एक म्यूजियम की तरह काम करता है, और जो कमरे हैं वो देखने लाइक हैं, उसकी सजावर्ट, जो फोटोग्रैफ्स लगे हैं, जो भी फेमस परसनालिटीज ने यहां विजिट किया है, और एश्वर्य राय का कमरा हो, या फिर वो डाइनिंग हॉल जहां पर समीर गाना गाता है हम दिल दे चुके सनम में, सब देखते देखते आपको ऐसा लगेगा कि आप उस मूवी में ही कहीं खो गए हैं, और फिर हम उन कैरक्टर्स को ढूनने लगते हैं, महल का फर्स फ्लोर जो है, उसका एकसिस नहीं है हमें और नॉर्मल पीपल वहां जा नहीं सकते, वो स्पेशल गेस्ट के लिए या फिर जब मूवी शूटिंग होती है तो उस परपस के लिए ही खोला जाता है, मैंने पहले चत पर जाना प्रफर किया क्योंकि तीन बजे जस्ट गेट खोला थ और काफी भीड थी, बट पहले हमें ग्राउंड फ्लोर घुमाया जाता है, जिसमें की हमें फ्री गाइड़ टूर प्रोवाइड किया जाता है, हर कमरे का इतिहास, जिसमें मूवी शूटिंग होई है, उसके बारे में सब कुछ एक गाइड हमें बताते हैं, और इसके किया, आप भी अपने पसंद के हिसाब से कर सकते हो, बाहर का जो एरिया है, बहुत ही हर्याली भरा है, और काफी बड़ा है, तो आप यहां जरूर आएं अगर आप मांडवी को विजिट करने वाले हैं, और मैंने सबसे जादा जो टाइम बिताया, वो इसी पैलिस में बित प्रेखचे जाखचे हैं, अबड़ा है, झालिए, भाखचे हैं, यह भी विजिए.